Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की वीडियो में बच्चों डिस्कस करेंगे worksheet number 28 four class six. सामाजिक विज्ञान की बच्चों ये worksheet है जो शिक्षा निदेशालय की ओर से आपके लिए twenty twenty fifth January two thousand twenty one के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet में भी हम अध्याय पाँच कंटिन्यू करेंगे पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, और आज हम जलमंडल के बारे में पढ़ने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो and also press the bell icon for further notification. So let's start. आज पढ़ेंगे विश्व के पांच प्रमुख महासागर। विश्व के पांच प्रमुख महासागर हमने लास्ट worksheet में भी किए थे। सो, सबसे पहला क्या है? प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर यह सबसे बड़ा महासागर है, तो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला हुआ है। ठीक है, पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मैरियाना गर्त प्रशांत महासागर में ही स्थित है। तो यहाँ पे आपके मेन टू पॉइंट आ गए, सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर और सबसे गहरा भाग जो है वो कौन सा है? मैरियाना गर्त, वो कहाँ पर है? प्रशांत महासागर में ही स्थित है। नेक्स्ट देखिए सेकंड, अटलांटिक महासागर। अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। तो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर कौन सा हो गया? अटलांटिक महासागर। अटलांटिक महासागर की तटरेखा बहुत अधिक दंतुरित है और व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है। ठीक है, तो सबसे व्यस्त महासागर आपका कौन सा हो गया? अटलांटिक महासागर, और दूसरा सबसे बड़ा महासागर भी है। थर्ड वन है हिंद महासागर। हिंद महासागर यह एकमात्र ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर यानी भारत के नाम पर रखा गया है। तो बेटा भारत को हिंद भी कहते हैं, इसलिए इस महासागर का नाम जो है वो किसी देश यानी भारत यानी हिंद के नाम पर है। और यह महासागर लगभग कैसा है? यह महासागर त्रिभुजाकार है। उसके बाद देखिए इसमें जो है आकृति बताई गई है, तो यह महासागर कैसा है? यह महासागर त्रिभुजाकार है। तो ये भी इंपॉर्टेंट इसमें आपके पॉइंट हो गए। हिंद महासागर कौन सा ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर है? तो वो कौन सा है? वो हिंद महासागर है। और कौन से देश के नाम पर है? भारत देश के नाम पर है। और इसकी आकृति कैसी हो गई? त्रिभुजाकार हो गई। नेक्स्ट देखिए दक्षिणी महासागर। दक्षिणी महासागर अंटार्कटिक महाद्वीप में है और अंटार्कटिक महाद्वीप को चारों ओर से घेरता है। तो दक्षिणी महासागर आप देख सकते हैं, ये अंटार्कटिका महाद्वीप है। ठीक है, और ये जो है क्या है? ये सारा जो है कौन सा महासागर है? ये सारा जो है दक्षिणी महासागर है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद है आर्कटिक महासागर। आर्कटिक महासागर ये उत्तर ध्रुव वृत्त में स्थित है। ठीक है, उत्तर ध्रुव वृत्त में स्थित है और यह प्रशांत महासागर से छिछले जल वाले एक संकरे भाग से जुड़ा हुआ है जिसे बेरिंग जल संधि के नाम से जाना जाता है।
सो यहाँ से हम देख, देखेंगे तो देखिए ये क्या है, ये प्रशांत महासागर है। उसके बाद ये वाला पार्ट ये अटलांटिक महासागर का है। उसके बाद अगर हम देखेंगे, देखिए हिंद महासागर है, तो ये जो है क्या है, हिंद महासागर। ये है यहाँ से ये दक्षिणी महासागर और उसके बाद ये आपका है आर्कटिक महासागर, ठीक है, ये वाला एरिया। तो ये आपके हो गए पांच महासागर। तो जो आर्कटिक महासागर है वो प्रशांत महासागर के साथ बेरिंग जल संधि के नाम से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब प्रश्न एक है हमारे पास, पृथ्वी का सबसे गहरा भाग कौन सा है और वह किस महासागर में स्थित है? तो देखिए पृथ्वी का सबसे गहरा भाग जो है हमने अभी पढ़ा, पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मैरियाना गर्त है। सो यहाँ से आप लिख देंगे पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मैरियाना गर्त है जो प्रशांत महासागर में ही स्थित है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, व्यापार की दृष्टि से सबसे व्यस्त महासागर कौन सा है? तो हमने अभी देखा व्यापार की दृष्टि से सबसे सबसे जो व्यस्त महासागर है वो कौन सा है, अटलांटिक महासागर। तो आप आंसर में लिख देंगे अटलांटिक महासागर। ये आपका क्वेश्चन नंबर दो का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर तीन है, बेरिंग जल संधि किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो बेरिंग जल संधि जो है किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो आप आंसर में लिखेंगे आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को जोड़ देती है। तो ये आप दोनों लिख दीजिए, ठीक है, कि बेरिंग जल संधि आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है। तो ये दोनों आप इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री में लिख देंगे। तो ये हो गई आपकी आज की worksheet बेटा, काफ़ी इजी worksheet थी। आई होप आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं। कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।